30 मिनट में किस तरीके से आपकी जो पेट में जमा गंदगी है उसको आप बाहर निकाल सकते हो, यानी बाहर निकल के आपके सामने आएगी, ऐसे मैं आपको तीन तरीके बताने वाली हूँ। देखिए, जिस तरीके से इस कढ़ाई में ये गंदगी जमी हुई है, ठीक इसी तरीके से हमारी जो आंतें होती हैं उनके अंदर जो है खाना इसी तरीके से जमा हो जाता है। ये देखिए, जो खाना पच नहीं पाता, जब हम खाना खाते हैं तो वो हमारी आंतों में जो है इस तरीके से वो जो है पंप होकर बाहर निकलता है और जो बाहर नहीं निकल पाता वो हमारे आंतों में इसी तरीके से जो है गंदा यानी काला काला बनकर जो है जमा हो जाता है और जिस वजह से हमको जो है बहुत सी समस्याएँ होनी स्टार्ट हो जाती है। ये देखिए, जब भी हम कोई खाना खाते हैं तो सबसे पहले वो खाना क्या होता है, हमारी पेट के अंदर जाता है, उसके बाद वो हमारी छोटी आंत में जाता है, फिर वो हमारी जाता है बड़ी आंत में। लेकिन इससे पहले आप क्या जानते हैं कि आपके पेट में अनाज जब भी आप खाते हो उसको पचने में जो पूरे 18 घंटे लगते हैं, यानी 18 घंटे वो जो है खाना जो है सबसे पहले वो 6 घंटे आपके पेट में रहता है, यानी आपके जो पेट के अंदर वो है 6 घंटे के लिए रहेगा। उसके बाद जो है वो आपकी छोटी आंत में जाएगा, उसके बाद वो आपके पेट में छह घंटे रहेगा, फिर उसके बाद जो है वो आपकी छोटी आंत में जाएगा और उसके बाद वो जो है आपकी बड़ी आंत में जाएगा। लेकिन उसके बाद अनाज खाने के बाद आप 18 घंटे भूखे नहीं रह सकते हो। आप क्या करोगे, उसके बाद आप कुछ और चीजें खाओगे तो आपका खाना पचेगा नहीं, और वो खाना नहीं पचेगा तो ये देखिए ऐसा गंदा बनकर वो पेट में जो है जमा हो जाएगा। पेट के बाद वो जो है आपके जो ये छोटी आंत या आपकी जो बड़ी आंत है इसमें भी देखिए जो जमा हो जाएगा, जो आपको बहुत सी बीमारियों का आपका कारण बन जाएगा। और आपको जो है अगर आपका पेट साफ नहीं है तो आपका पूरा शरीर साफ नहीं है और आपको जो है बहुत सी बीमारियाँ हो सकती हैं। लेकिन वो तीन तरीके कौन से हैं जो आपके पेट की जो गंदगी है, यानी कि आपकी जो आंतों में जमा हुआ मैल है उसको जो है बाहर निकाल के आपके सामने ले आएँगे, तो वो मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहला तरीका है कि सुबह उठकर जो है गर्म पानी पीना। सुबह सुबह उठकर जब आप गर्म पानी पियोगे तो क्या होगा, वो आपके जो शरीर की आंतें हैं आंतों को साफ करेगा और वो आंतों में से मल बनकर जो है आपका बाहर निकल जाएगा। लेकिन अगर आप ये नहीं कर सकते हो तो आप 16 घंटे उपवास कीजिए। दूसरा तरीका आपका ये है। लेकिन कई बार ऐसा होता है हम उपवास नहीं रख पाते हैं, हम दिन भर दौड़ धूप वाला जो है काम करते हैं और काम करने की वजह से जो है हम उपवास नहीं रख पाते हैं। तो अब मैं आपको बताने वाली हूँ सबसे सही तरीका, तीसरा तरीका वो क्या है। ये देखिए, ये कढ़ाई में है, इतनी गंदगी है। अब मैंने क्या किया है, इस कढ़ाई में मैंने डाल दिया है पानी। ये देखिए, जैसे ही मैंने पानी डाला है ये सारी गंदगी जो है एक जगह जमकर जो है सामने आ गई है। ये देखिए, सारा पानी मैं इसमें डाल चुकी हूँ और ये गंदगी जो है सिमट कर एक जगह आ गई है। और अब मैं इसको साफ करूँगी तो ये सारी की सारी जो है गंदगी जो है बाहर निकल जाएगी। ये देखिए, इस तरीके से ये गंदगी जो है आपकी बाहर निकल जाएगी। ठीक जिस तरीके से मैंने पानी के थ्रू जो है इस गंदगी को साफ किया है, ठीक ऐसे ही आप अपने पानी से ही, सिर्फ पानी से, सादे पानी से आप जो है पेट की गंदगी को भी साफ कर सकते हो। उसके लिए आपको क्या लेना है, आपको लेना है ये एक एनीमिया एनिमा पोर्ट जो कि अमेज़न पर जो है आसानी से आपको मिल सकता है। इसके अंदर आपने क्या करना है, इसके अंदर आपने डाल लेना है 200 से 300 ml पानी, वो भी ताज़ा पानी जो है आपने इसके अंदर डालना है। उसके बाद आपने ये जो पाइप को लगा देना है इस तरीके से, और फिर आपने जो है पानी को इसके अंदर भर लेना है। और आपने इसको पोर्ट को रखना कैसे और इसका इस्तेमाल कैसे करना है ये मैं अभी आपको बताऊंगी। तो उसके बाद आपने क्या करना है, पानी डालने के बाद जो है आपने इसको ढक देना है और आप जो है इसको अपने वॉशरूम में जाके जो है आप इसको कर सकते हैं। इसके बाद इसकी पोजीशन जो है आपकी कमर से जो है आपकी ऊपर होनी चाहिए। ये देखिए इसके यहाँ पर एक ये भी आता है लगा हुआ, तो इस पर आपने क्या करना है, कोई भी गोले का या आप जो है तिल का तेल ले सकते हैं, उसको आपने अच्छे से इस जगह पर लगा देना है। ये तेल अब आपने अच्छे से लगा दिया है। उसके बाद आपने क्या करना है, आप किसी फ्लोर पर हो, आपने फ्लोर पर इस तरीके से आपने बैठना है और पोजीशन आपकी यही होनी चाहिए, आपकी जो चेस्ट है वो बिल्कुल डाउन होनी चाहिए और आपकी बैक जो है वो ऊपर की साइड होनी चाहिए। उसके बाद आपने क्या करना है, आपकी जो पोटी वाली जगह है वहां पर आपने इसको लगाना है। ये देखिए ठीक इसी तरीके से आपने इसको लगाना है और सिर्फ आपने 10 मिनट के लिए लगा के रखना है। ये देखिए जब आप इसको अपनी पोटी वाली जगह पर लगा के रखेंगे और ये देखिए ये ऊपर है और आपकी ये पोजीशन आपकी नीचे बनी हुई है, तो क्या होगा, सारा पानी जो है आपके पेट में चला जाएगा, यानी कि पेट आपकी आंतों में ये जो है पानी सारा चला जाएगा। ये जब पानी आपकी आंतों में चला जाएगा तो उसके बाद आपने क्या करना है, 20 मिनट जो है आपने घूमना है और जब आप घूमोगे तो ये सारा पानी जो है आपकी आंतों में अच्छे से मिल जाएगा और जितना भी आपकी आंतों में मल जमा है, यानी जितनी भी आपकी आंतों में ये देखिए जो आपकी आंतों में ये गंदगी जमा है या जो आपके पेट में ये गंदगी जमा है, ये आपकी जो है इससे बिल्कुल जो है खत्म हो जाएगी, साफ हो जाएगी और आपकी जो गंदगी है यानी पेट में जो आपकी गंदगी है वो बाहर निकल के आपके सामने आएगी। अगर आप सुबह खाली पेट उठकर सिर्फ 30 मिनट जो मैंने बताया है ये तरीका आजमाते हैं तो आप देखिएगा कि आपका जो शरीर है वो कैसे स्वस्थ रहेगा और आप जो है रोगों से बिल्कुल फ्री रहेंगे। और अगर आप हमारी और भी वीडियोस देखना चाह रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक जरूर।